studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, फाइनली 2024 का जो लोकसभा का चुनाव है वो ऑलमोस्ट खत्म होने जा रहा है। जो आखिरी चरण है, सेवेंथ फेज है चुनाव का, वो फर्स्ट ऑफ जून को होगा। तो जाहिर सी बात है कि आज थर्टीएथ ऑफ मई है, तो क्या होता है कि 48 आवर्स पहले ही जो भी चुनाव होता है उसके 48 आवर्स पहले सारे कैंपेनिंग सब कुछ बंद हो जाता है। तो फाइनली यहां पर क्या हुआ है, PM Modi ने डिसाइड किया कि Kanyakumari जाकर वो मेडिटेशन करेंगे। इसको लेकर ऑपोजिशन पार्टी ने इलेक्शन कमीशन को कंप्लेन कर दिया है कि ये वॉयलेशन है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का। ये खबर आप देख सकते हो, PM Kanyakumari retreat violates poll code, Congress moves election commission against Modi. तो इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे और साथ ही साथ जहां पर PM Modi meditation करने जा रहे हैं उसको विवेकानंद रॉक कहते हैं, तो वो एग्जैक्टली कैसे आया, कब उसको मेमोरियल बनाया गया, वो सारी चीजें भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं 2025 के लिए हमारा जो नया बैच है इवनिंग बैच, हर रोज शाम 6 बजे क्लास होगी। ये कल से स्टार्ट हो रहा है थर्टी फर्स्ट ऑफ मई से। अब देखिए यहां पर सेल चल रहा है, तो आप इसका मैक्सिमम फायदा उठा सकते हैं। सबसे कम दाम पर आपको ये मिल जाएगा। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। अगर आप ऑप्शनल का भी कोई बैच लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जैसा कि मैं आपको बताया कि फर्स्ट ऑफ जून को जो है लास्ट फेज लोकसभा चुनाव का खत्म हो जाएगा। इसको देखते हुए अब देखिए क्या है ना कि आज PM Modi का जो आखिरी रैली है वो पंजाब के होशियारपुर में है। तो इसी को देखते हुए PM Modi ने यह कहा कि मैं आखिरी रैली पूरा करके जो Kanyakumari है, अब आपको पता ही होगा कि Kanyakumari आपको एकदम भारत का जो मेन लैंड है इसके एकदम सदर्न टिप पर देखने को मिलेगा, ये जैसा कि आप देख सकते हो। और ध्यान रखिएगा ये तमिलनाडु के अंदर है, केरला में नहीं है, ठीक है। तो राइट साइड में अगर आप देखोगे ना तो यहां पर Kanyakumari का जो तट है, कोस्ट है, उसके जस्ट कुछ ही दूर पर लगभग 500 मीटर पर समुद्र के बीच में आप देख सकते हो इस तरह का आपको आइलैंड जैसा देखने को मिलेगा। यही आपका विवेकानंद मेमोरियल रॉक जिसको कहा जाता है। तो वहीं पर जाकर PM Modi मेडिटेट करेंगे, ऐसा उन्होंने निर्णय लिया। और आपको याद होगा ये पहली बार नहीं हो रहा है, 2019 का भी जो लोकसभा चुनाव हुआ था आपको याद हो तो जब जब वो सब कुछ खत्म हुआ, जो कैंपेनिंग वगैरह होती है, उसके बाद PM Modi केदारनाथ गए थे उत्तराखंड के, वहां पर एक गुफा में जो है इस तरह से वो मेडिटेट कर रहे थे। तो क्या हुआ है कि यहां पर PM Modi का ये जो प्लान है इसको देखते हुए ऑपोजिशन पार्टी बिल्कुल भी खुश नहीं है। उन्होंने डिसाइड किया है कि वो इसको लेकर कंप्लेन करेंगे। सबसे पहले तो जो टीएमसी है, ममता बनर्जी की पार्टी, उन्होंने कहा कि अगर उनको मेडिटेशन करना है तो वो करें, लेकिन उसको टीवी पर नहीं दिखाया जा सकता, क्योंकि अगर ये टीवी पर दिखाया जाता है मतलब इसका ये हो गया कि ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन है। Does anyone have to get cameras to do the meditation? आपको मेडिटेशन करना है, आप शांति से करो, आपको कैमरा की क्या जरूरत है। इसी को देखते हुए यहां पर जो कांग्रेस पार्टी है उन्होंने भी यही एलिगेशन लगाया, आरोप लगाया कि देखिए जितना भी प्रचार वगैरह है वो 48 आवर्स पहले खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन फिर भी PM Modi वहां पर जा रहे हैं। और इसी को देखते हुए कांग्रेस ने एक डेलीगेशन जो है अभिषेक मनु सिंघवी, रणदीप सुरजेवाला, उनको इलेक्शन कमीशन के पास गए और करीब 27 और कैंपेन, कंप्लेन जो है बीजेपी को लेकर उन्होंने इलेक्शन कमीशन के पास किया। फिर इसके अलावा यहां पर तमिलनाडु में जो डीएमके पार्टी है, समाजवादी पार्टी, सभी ने एक तरह से यह कहा है कि एक तरह से अगर ऐसा होगा तो ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन होगा। देखो मैं आपको जल्दी से बता देता हूं क्या होता है ना कि जब भी पूरा चुनाव प्रचार चल रहा होता है और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है, तो यहां पर एक तो क्या है कि किसी भी वक्त किसी भी समय 10 बजे के बाद रात को और सुबह 6 बजे के पहले तक आप कोई भी प्रचार नहीं कर सकते पूरे चुनाव के दौरान। और जब भी जिस जगह पर चुनाव होना है उसके 48 आवर्स पहले आपको पूरा चुनाव रोकना, मतलब प्रचार रोकना पड़ेगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है फर्स्ट ऑफ जून को यहां पर सेवेंथ फेज का चुनाव है, तो इसका मतलब यह हुआ कि आज थर्टीएथ ऑफ मे को जो है रात के बाद से प्रचार नहीं होगा। तो ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट कहता है। लेकिन अब देखना होगा, क्योंकि आप देखिए PM Modi ऐसा कोई प्रचार नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, बेसिकली वो मेडिटेशन कर रहे हैं। जैसे वो केदारनाथ में भी पिछले बार जैसे उन्होंने किया था गुफा में जाकर, कुछ वैसा ही कर रहे हैं। अब देखना होगा कि इलेक्शन कमीशन क्या इस चीज को लेकर कोई एक्शन लेता है, क्या होगा वो नहीं पता हमें, जो भी कुछ होगा वो हम आपको बताएंगे। लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट अब क्या हो जाता है कि क्योंकि यहां पर विवेकानंद रॉक के बारे में काफी चर्चा हो रही है, तो एग्जैक्टली है क्या मैं आपको बताता हूं। बेसिकली अगर आप देखोगे तो जो मैंने आपको बताया Kanyakumari के तट पर जो एकदम सदन वाला टिप है, कोस्ट से अगर आप देखिए तो लगभग 500 मीटर के दूरी पर ये आपको देखने को मिलेगा। ये एक तरह से आइलैंड आप कह सकते हो छोटा सा, और मैं भी गया हूँ, काफ़ी अच्छा भी लगता है, बहुत साल पहले गया था, शायद मुझे याद है करीब 14 साल हो गए होंगे मुझे। तो यहाँ से क्या होता है कि आपको एक फेरी लेना होता है, नाव लेना होता है, बड़ा अच्छा लगता है वो भी। वहाँ से नाव जो है लेकर आप जाते हो और कुछ टिकट वगैरह होता है प्राइस, और फिर जो है आप जो है एंटर कर जाते हैं और उसके बाद वापस आना होता है। तो ये बेसिकली आप कह सकते हैं कि यहाँ पर ये जो बना हुआ है मेमोरियल रॉक, ये एक तरह से बे ऑफ बंगाल और जो अरबियन सी जहाँ पर मिलते हैं वहां पर आपको ये देखने को मिलेगा। और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं। बेसिकली बताया ये जाता है कि 1892 में, ध्यान से सुनेगा, 1892 में, क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी का जो जन्म है वो हुआ था 1863 में, तो 1892 में स्वामी विवेकानंद जी ने आ, तैरकर, कोस्ट से तैरकर वहां पर पहुंचे थे आइलैंड पर, और वहां पर उन्होंने खुद मेडिटेशन किया था। बताया ये जाता है कि 3 दिन और 3 रात तक उन्होंने मेडिटेशन किया और उसके बाद उन्होंने एनलाइटमेंट प्राप्त कर लिया था। और इसके जस्ट पहले अगर आप देखिए तो 4 साल तक वो पूरे भारत में घूमते रहे, उसको समझते रहे। तो इसी की वजह से ये जो रॉक है जहां पर विवेकानंद जी ने मेडिटेशन किया था उसकी काफी ज्यादा मान्यता है। और देखिए ये मेमोरियल में कैसे बनाया गया, एक्चुअली उनके बर्थ के 100 साल के बाद 1963 में क्या होता है, जो आरएसएस के एक्टिविस्ट हैं एकनाथ रानाडे, उन्होंने यहां पर डिसाइड किया कि हमें इस तरह का कुछ जो मेमोरियल है वो बनाने की कोशिश करनी चाहिए। फाइनली 1963 के बाद जब इसकी शुरुआत की गई, उसके बाद 1970 में जो प्रेसिडेंट हैं वीवी गिरी, उनके द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया था। अब क्वेश्चन यहां पर आपके मन में यह भी आना चाहिए कि आखिरकार PM Modi का ये जो डिसीजन है वहां पर मेडिटेशन करने का, इसके पीछे का कारण क्या हो सकता है। देखो एक तो क्या है ना, अक्सर आपने देखा होगा PM Modi हमेशा अपने भाषण में कई बार उन्होंने ये चीज कहा है कि विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जी उनके रोल मॉडल हैं। और अगर आप बचपन में भी देखोगे तो बताया जाता है कि PM Modi रामकृष्ण मिशन के मेंबर भी थे। एक तरह रामकृष्ण मिशन आपको पता होगा एक स्पिरिचुअल और फिलेंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा जो है बनाया गया था, फाउंड किया गया था। और 125th एनिवर्सरी सेलिब्रेशन पर भी देखिए उन्होंने क्या कहा था, Swami Vivekananda had a grand vision of India and I am sure he is proudly watching India working to fulfil this vision. तो वो इसको देख रहे होंगे और उनको अच्छा लग रहा होगा, ऐसा PM Modi ने कहा था। अब देखिए जो सिलेक्शन है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है चुनाव के पर्सपेक्टिव से भी, क्योंकि आपको पता होगा इस बार जो बीजेपी है वो काफी ज्यादा पुश कर रही है कि साउथ में उसको अच्छी खासी सीट आ सकती है, स्पेशली तमिलनाडु में। और इसीलिए क्या हुआ है कि जो PM Modi का टोटल 1/3 ट्रिप है वो पिछले 3 साल में आया है साउथ में, और अकेले 2024 में 7 बार PM Modi ने तमिलनाडु विजिट किया है। और पूरा 5 अगर आप सदर्न स्टेट देखोगे, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका, तो टोटल 131 सीट्स आती हैं। तो यहां पर बताया जा रहा है, स्पेशली आपको पता ही होगा तमिलनाडु के जो बीजेपी के चीफ हैं अन्नामलई, उनको बनाया गया है। तो इसकी वजह से बीजेपी काफ़ी उत्साहित है कि वहां से उनको अच्छा खासा वोट शेयर मिल सकता है, सीट्स आ सकती हैं। वो सब खैर समय बताएगा, अब देखना होगा फोर्थ ऑफ जून को जब रिजल्ट आता है क्या होता है। बट आपका क्या सोचना है इस पूरे मामले को लेकर, विवाद को लेकर, क्या यहाँ पर इलेक्शन कमीशन को कोई एक्शन लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए? आप क्या सोचते हो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि Gulf of Mannar marine national park ये कहां पर सिचुएटेड है? ये 4 ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, स्पेशली ये हमारा कल से स्टार्ट हो रहा है, don't miss this. You can simply use this code ANKITLIVE, ताकि सेल के दौरान आपको एक्स्ट्रा जो डिस्काउंट है यहाँ पर, अदरवाइज ये 30,000 का मिलता है, तो कल रात 12 बजे तक आप इसका ऑफर ले सकते हैं। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।